तो गाईज यार मैं हूँ कामता और आज की स्यूडियो में मैं बताऊंगा कि फेक सीटी वी केमरा कैसे बना सकते हैं तो ये है मेरे पास एक फेक सीटी वी केमरा जिसको मैं घर पर बनाया हूँ सिर्फ 20 रुपे के खर्च से तो आप भी इसको असानी से 20 रुपे के खर्च में बना सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बीना किसी देरी के लेस गो तो यहाँ पर मैं बलबा होल्डर का यूज़ कर रहा हूं जो बजार में इसली 15 रुपे में मिल जाएगा सेम इसी तरह से लेना है आप देख सकते हैं यह कांच जो देख रहे हैं यह पुराना लाइट बलब में मिलता था जो पहले मिलता था पुराना वाला लाइट उसी में से मैं निकाला हूँ अब देख सकते हैं हैं जैसे मोबाइल का ग्लास कवर स्क्रीन गार्ड यहां पर मैं यूज किया हूं केमरे का प्रिंट का जो केमरे का फ्रिंट है उसका यूज किया हूं फोटो का यहां पर तीन एलेडी लाइट रेड कलर का आप देख सकते हैं यह थ्री वोल्ट का है और यह ट्रांजिस्टर का यूज किया हूं है आप यहां पर डायोट का यूज कर सकते हैं या राजिस्टर का यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले होल्डर को हटा लेंगे उपर से वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी सब कुछ समझ आएगा फिर कमेंट करेंगे कि भाई समझ नहीं आया हमको अब LED बल्ब को इस तरह से मोड लेना है सभी को अब इसी LED बल्ब को तीनो साइड लगाना है इसी में तो यहां पर सबसे पहले गुलू गन को अच्छे तरीके से डाल लेना है सभी तरफ और गुलू अच्छे से होगा सभी तरफ तभी लाइट अच्छे से वार्ट करेगा तो यहां पर लाइट को इसी तरीके से लगा लेना है गुलूगन के अंदर कुछी तरीके से घुशा देना है तो यहां पर मैं सभी को अच्छे से लगा दे रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहां पर मैं सभी तरफ लाइटे लगा दिया हूँ अच्छे से और इसको पैरलर में वारिंग भी कर दिया हूँ पहले से देख सकते हैं तो अब यह यहां तक अब रेडी है तो तार को बाहर निकाल लेंगे थोड़ी सी सौधाने पूरवक से तो दोस्त वीडियो बनाने के लिए काफी मसक्कत लगती है तो आप एक लाइक और सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं इस फोटो का रंगीन प्रिंट निकलवा सकते हैं अब मैं इस फोटो को काट लिया हूं अब यह फोटो होल्डर में फिक्स तरीके से आ जाएगा यहां पर देख सकते हैं यह फिक्स आ जा रहा है क्योंकि यह 10 रुपे का सिक्के जितना बड़ा है और इसे अच्छे तरीके से चिप का लेंगे इसकी उपर की ग्लास को लगा देना है अच्छे से और इसको भी फिक्स कर देंगे फिक्स से अब यहां पर सब कुछ रेडी है वाइरिंग भी हो गया है तो मैं अभी इसको चेक कर रहा हूं तो यहां पर USB केबल को मैं चार्जर की फिमेल सॉकेट पे खुषा दे रहा हूं तो यह बिल्कुल वर्क नहीं किया अन करते ही लाइट खराब हो गई तो यहां पर मैं दूसरा लाइट का यूज़ कर रहा हूं यह 5 पोल्ट की लाइट है तो यह अच्छे से वर्क करेगा तो यहां पर मैं कवर लगा दिया हूं लाइट को अच्छे से फिक्स कर दिया हूं अब इसको होल्डर लगा दे रहा हूं अब USB केबल को मैं चार्जर में घुषा दे रहा हूं तो देख सकते हैं यहां पर अच्छे से गलो कर रहा है लाइट केमरे की चारो तरफ रेड लाइट आ रहा है अच्छे से तो देख सकते हैं मैं इसको घर में फिट कर दिया हूँ सामने में तो यह अभी एकदम रियल केमरे जैसे दीख रहा है तो अभी मैं बैटरी का यूज़ हिया हूँ आपको दिखाने के लिए मैं बाद में चारजर का यूज़ करूंगा तो ये USB केबल इसमें जाके फिट होगा तो अभी मैं कनेक्ट कर दिया हूँ देख सकते हैं आप केमरा को देखो ये कैसे दीख रहा है अच्छे से और पास से देखोगे तो कुछ इस तरह से दीखाई देगा रियल केमरे जैसे अब हैं कैसे दीखेगा तो में रात को देख सकते हैं आप रात को कैसे दीखाई दे रहा है ये आई होप कि ये वीडिओ आपको पसंद आयो होगा पसंद आया तो एक लाइक जूरorit करना झाल झाल